हेलो दोस्तों, मैं आपके लिए आज एक GATE 2014 का क्वेश्चन लाया हूँ नेटवर्किंग सब्जेक्ट का। आइए तो हम इसे साथ में सॉल्व करते हैं। An IP machine Q has a path to another IP machine H by three IP router R one R two R three. इसका ये मतलब है कि हमारे पास दो IP machine है Q और H, जो कि हमारे तीन राउटर्स के तीन राउटर्स की हेल्प से कनेक्टेड है R one R two R three. ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद इन्होंने अगली लाइन में बोला है H, जो हमारी मशीन H है वो हमारी एक सर्वर की तरह एक्ट कर रही है। H acts as an HTTP server and Q connects to H, जो हमारी H के साथ Q connect है वो एक I H connected है। तो ये उन्होंने अगली लाइन जो बोली है वो ये उन्होंने बोली है session layer encryption is used with D E S as the shared key encryption protocol. इन्होंने यहाँ पे बोला है कि जो Session layer होती है, हमारे पास एक OSI model होता है, तो उसमें जो Session layer होती है उस लेयर पे हमने यहाँ पे encryption करा हुआ है, वो भी DES algorithm के साथ। ठीक है, उसके बाद इन्होंने यहाँ पे हमें कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं और उन्होंने फिर हम यहाँ पर इन्होंने कुछ चार पॉइंट्स दिए हुए हैं। उसके बाद इन्होंने हमसे पूछा है which of the following, इन चारों में से कौन सा कौन सी चीज़ हो सकती है अगर कोई हमारा मतलब कि कोई अगर हमारा यहाँ अटैकर R2 पे अटैक करे तो R2 router के ऊपर, तो वो क्या क्या जानकारी हमारी वहाँ से ले सकता है उन चार पॉइंट्स में से। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें बेसिकली OSI का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए और साथ में हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए राउटर के बेसिक्स पता होने चाहिए। तो मैं आपको पहले OSI layer दिखाता हूँ, उसके बाद हम राउटर के बेसिक्स डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये मेरे पास यहाँ पे OSI layer है। यहाँ पे आप देख सकते हैं application layer, presentation layer, session layer, transport layer, network layer, data link layer and physical layer. ये हमारी यहाँ सात लेयर होती हैं OSI model के अंदर। और जो फ्रेंड्स डाटा होता है वो इन सभी लेयर्स से होके हमारा गुजरता है, उसके बाद वो किसी भी डेस्टिनेशन पे पहुंचता है। तो यहाँ पे डेटा को हम अलग अलग लेयर पे अलग अलग नाम से बुलाते हैं। तो आप जैसा कि देख सकते हैं, पहली तीन लेयर में हम उसे मैसेज बोलते हैं, ट्रांसपोर्ट लेयर में हम उसे सेगमेंट और डेटाग्राम बोलते हैं, नेटवर्क लेयर पे हम उसे पैकेट बोलते हैं, डेटा लिंक लेयर पे हम उसे फ्रेम बोलते हैं, फिजिकल लेयर में डेटा को बिट्स में कन्वर्ट हो जाता है। और ऐसे ही फ्रेंड्स ये डिफरेंट डिफरेंट लेयर पे डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेज यूज़ होते हैं। ट्रांसपोर्ट लेयर पे गेटवे डिवाइस यूज़ होता है, नेटवर्क लेयर पे राउटर, डेटा लिंक लेयर पे ब्रिज, फिजिकल लेयर पे रिपीटर और हब यूज़ करते हैं। फ्रेंड्स, इनके साथ साथ क्या होता है कि जैसे जैसे डेटा हर लेयर से पास होता है तो हर लेयर अपना एक हेडर अटैच कर देती है। इसका मतलब ये होता है फ्रेंड्स, जैसे कि मैं आपको यहाँ बताता हूँ, application layer, presentation layer, session layer, transport layer, network layer, data link layer, physical layer. आपका यहाँ पे बेसिकली डेटा आया होगा एप्लीकेशन लेयर के पास, तो वहाँ आपका एक एप्लीकेशन लेयर का हेडर अटैच हो गया। उसके बाद आपका एक फिजिकल लेयर का, जैसे ये नीचे आएगा फिजिकल लेयर का एक अटैच हो जाएगा हेडर। ऐसे ही जैसे वो Session layer पे आएगा तो Session layer अपना एक हेडर अटैच कर देगी।
ऐसे ही करके फ्रेंड्स ये सात की सात लेयर अपना हेडर अटैच कर देती हैं डेटा के साथ, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आपका एक बेसिक हो गया, ठीक है। अब क्या होता है, ये जो हेडर होते हैं, तो जो ट्रांसपोर्ट लेयर पे हेडर अटैच होता है, मतलब यहाँ पे एक टीएल अटैच होगा, ठीक है, बाकी आपका ये पूरा ऊपर वाला सेम आ जाएगा। तो फ्रेंड्स क्या होगा, ये जो टीएल होता है इसके अंदर एक हमारे पास कुछ पोर्ट नंबर होते हैं, यहाँ हमारे पास पोर्ट नंबर होते हैं सोर्स का एंड डेस्टिनेशन का। अब उसके बाद जैसे ये टीएल अटैच हुआ, उसके बाद नीचे आएंगे नेटवर्क लेयर का हेडर अटैच होता है, बाकी ये ऊपर वाला एज it is. तो ये जो नेटवर्क लेयर डील करती है वो करती है आपका IP एड्रेस के साथ। उसके बाद जैसे डीएलएल पे आते हैं, डीएलएल का अपना एक हेडर अटैच होगा। आपका जो डीएलएल है बाकी ऊपर वाला as it is, DLL आपका करती है मैक एड्रेस के साथ, मैक एड्रेस के साथ डील करती है। तो ऐसे ही करते करते ये जो तीन लेयर है, network layer, transport layer, data link layer, ये इन तीन एड्रेस के साथ डील करती है। ट्रांसपोर्ट लेयर पोर्ट एड्रेस के साथ, नेटवर्क लेयर IP एड्रेस के साथ, data link layer MAC address के साथ, ठीक है फ्रेंड्स। इतना बेसिक आई आई होप आपको ये क्लियर हो गया। ये आपको, ये जो आपको यहाँ दिख रही है सात लेयर, इनकी ये चीज़ आपको पता होनी ज़रूरी है। बाकी आप ऊपर नोट्स में कुछ मत देखिए, वो आपके इतने काम का नहीं है। फिलहाल इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सिर्फ ये सात लेयर और ये जो लिखा हुआ है यहाँ से यहाँ तक इतना ज़रूरी है, ठीक है। अभी हम देखिए, अभी क्या है, मैंने आपको बेसिक्स तो इसके बता दिए। अभी इन्होंने यहाँ क्या बोला हुआ है, और अभी मैंने आपको OSI के बेसिक्स बताया, मैं आपको राउटर के बेसिक्स बताता हूँ। फ्रेंड्स जो हमारा राउटर होता है वो हमारा नेटवर्क लेयर डिवाइस होता है। Router is a network layer device, right friends. आप यहाँ देख भी सकते हैं पीछे नेटवर्क लेयर डिवाइस है राउटर। तो जो ऊपर की लेयर होती है राउटर उन पे काम नहीं करता, वो राउटर नेटवर्क लेयर पे काम करता है सिर्फ। तो इसका क्या मतलब होता है, जैसा कि यहाँ आपके पास यहाँ आपको दिया हुआ है क्वेश्चन में Q है, R1 है, R2 है, R3 है, H है, ये आपके होस्ट हैं, बाकी तीनों आपके राउटर्स हैं, ठीक है। अभी क्या होता है कि यहाँ अगर R2 राउटर के ऊपर अटैक करता है कोई अटैकर आके, या intruder बोलते हैं उसको, जो भी है, तो क्या होगा, वो यहाँ से क्या क्या इन्फॉर्मेशन हमारी ले जा पाएगा। तो ये बात होती है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, पहले पहला इन्होंने दिया हुआ है U R L of file downloaded by Q, ठीक है। तो फ्रेंड्स क्या होगा, यू आर एल जो होता है ये हमारा एप्लीकेशन लेयर पे काम करता है, यू आर एल हमारा एप्लीकेशन लेयर से बिलोंग करता है। तो क्या होगा, राउटर हमारा नेटवर्किंग डिवाइस है और हमें पता है कि नेटवर्किंग डिवाइस, इसमें नेटवर्क लेयर पे हमारा नेटवर्क लेयर हेडर होता है, उसके बाद डेटा होता है जो ऊपर से आ रहा होता है, और इसी के अंदर आपका वो पड़ा होगा यू आर एल।
तो वो तो इसका मतलब आराम से देख सकता है। बट आपको अगर क्वेश्चन में जाके देखेंगे, ऊपर एक लाइन दी हुई है, session layer encryption is used with D E S as the shared key encryption protocol. इसका मतलब ये है जो आपकी सेशन लेयर होती है, मतलब ये वाली लेयर, यहाँ हमने उसको एनक्रिप्ट कर दिया, यानी कि हमने उसको ऐसी फॉर्म में चेंज कर दिया कि कोई अगर उसको चाहे तो पढ़ नहीं पाए रिसीवर के अलावा। तो इसीलिए आपका जो यूआरएल है वो intruder को नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए आपका ऑप्शन वन जो है वो फॉल्स है, मतलब ऑप्शन वन जो है आपका वो जो अटैकर है वो एक्सेस नहीं कर पाएगा यूआरएल को, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं पोर्ट नंबर के ऊपर। तो पोर्ट सेशन लेयर पे encryption हो गया। अब आप पोर्ट नंबर के लिए आएंगे तो वो ये पोर्ट नंबर आपका यहाँ होगा ट्रांसपोर्ट लेयर हेडर में, ठीक है। तो ये तो उसको आराम से मिल जाएगा क्योंकि ये ये ऊपर से आ रहा है, वो नेटवर्किंग लेयर डिवाइस है, राउटर तो यहाँ पर है हमारा, तो आराम से वो जो है आपका ये उसको पोर्ट नंबर मिल जाएंगे। तो intruder को आपको टू ऑप्शन टू मिल जाएगा। अगर आप ऑप्शन थ्री पे आए, ऑप्शन थ्री आप देखेंगे तो उसने IP address of Q and H बोला है, तो वो भी उसको बड़े आराम से मिल जाएंगे क्योंकि यहाँ पे हम पोर्ट पे काम करते हैं, यहाँ पे हम आईपी पे काम करते हैं। आईपी और पोर्ट उसे आराम से मिल जाएंगे क्योंकि ना इनके लिए हमने कोई encryption करा है और ना कुछ और करा है, जैसे कि हमने यूआरएल के लिए करा हुआ था encryption, तो ये तो वो आराम से एक्सेस कर सकता है आपके, ठीक है। अब इन्होंने फोर्थ पॉइंट हमको ये बोला हुआ है कि link layer address of Q and H. Link friends जो आपकी डेटा link layer होती है वो दो पार्ट में डिवाइड होती है, मैं आपको बता देता हूँ। एक होती है आपकी link layer, एक होती है आपकी मीडिया एक्सेस। ये मुझे इसका कंफर्म याद नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं। तो बेसिकली हम यहाँ पे जो डेटा link layer पे बोलते हैं वो मैक एड्रेस बोलते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो link layer एड्रेस मतलब अभी आप यहाँ पे मैक एड्रेस समझिए, ठीक है। अभी आप बोल सकते हैं कि ठीक है, अभी यहाँ देखिए ट्रांसपोर्ट लेयर, नेटवर्क लेयर, यहाँ पोर्ट हो गया, यहाँ IP एड्रेस हो गया, यहाँ डीएलएल पे आपका मैक एड्रेस हो गया और ये आपका फिजिकल लेयर हो गया। इससे ऊपर आपका वहाँ encryption करा हुआ है हमने, तो जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो intruder नहीं वो कर पाएगा एक्सेस, तो यूआरएल इसलिए नहीं कर पा रहा। यहाँ पे राउटर होता ही है हमारा, तो राउटर ये पोर्ट और ये आईपी दोनों कर पाएगा। अब नीचे आप जाके देखें तो ये मैक है, राउटर ये भी कर पाएगा क्योंकि राउटर ऊपर की इन्फॉर्मेशन और नीचे ये जितने भी यहाँ सब इन लेयर्स के नीचे वाले लेयर्स के लिए तो काम कर ही सकता है, ऊपर वालियों के लिए नहीं कर सकता। बट ऊपर वाली का क्या है, डेटा हमारा पैकेट में बन के आता है तो वो ऊपर वाले का डेटा भी एक्सेस कर सकता है, इसलिए हम पोर्ट नंबर यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है। अभी क्या है हमारा अगला पॉइंट, अभी मैंने आपको बोला कि नीचे वाला डेटा भी देख सकता है, बट क्या है क्योंकि बट आप यहाँ देखेंगे तो ये जो मैक एड्रेस है, ठीक है, ये बेसिकली ऐसा होता है जैसे यहाँ पे अगर मैं आपको बताता हूँ Q H R one R two R three ऐसा कुछ है, तो यहाँ पे जब पैकेट होगा ना तो IP एड्रेस तो उसमें Q से अगर H किसी पैकेट को जाना है तो इस टाइम पे IP एड्रेस तो Q और H का ही होगा। डेस्ट जैसे कि Source IP address Q का होगा, डेस्टिनेशन IP address H का होगा, बट जो मैक एड्रेस होते हैं सोर्स मैक एड्रेस R1 का होगा और डेस्टिनेशन मैक एड्रेस आपका इसमें R2 का पड़ा होगा। ये फ्रेंड्स ये बहुत डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत है। अगर आप बोलेंगे मुझे कमेंट्स में तो मैं आपके लिए वीडियो इस पर सेपरेट बना दूंगा कि लेयर्स कैसे काम करती है, पैकेट कैसे कैसे जाता है और ये नंबर वगैरह की हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी यहाँ पे देखेंगे आपको क्वेश्चन में बोला है लिंक लेयर यानी कि MAC address of Q and H, but मैंने आपको यहाँ पे बताया कि इसमें जो मैक एड्रेस पड़ा होगा R2 पे अगर पैकेट है हमारा तो वो R1 और R2 का पड़ा होगा, तो इसीलिए ऑप्शन 4 भी आपका फॉल्स हो जाता है, ऑप्शन 2 एंड ऑप्शन 3 आपके आंसर में, तो आपका आंसर 3 हो जाएगा यहाँ पे ये। ठीक है friends, thanks a lot friends.